हेले विद देर तिमित्रान्नों ग्लोबल ओनलाइन क्लासे सुरतिय अपला सगलायन सा स्वगता है तर डॉक्टर बाबा साहिब अमबेड कर मरहाट वाडा एनवरसिटी इदे जे पीएजडी इंट्रांस एक्जाम होना राहे तर तेची आता फाइनल लिस्ट जाहे जाहिर जाली ले आहे तेचा नंतर आता हॉल टिकेट कदी एनर हे सगलांच मना मदे एक प्रश्न है कि हॉल टिकेट कदी एनर तर तेस आपन यहाई उड़ेचा मात देमोतुन अपडेट भगना राहोत अनि परिक्षा मनझे तुम्हाला कशी उत्तीर्न कराई जे तेपन यहाई उड़ेचा मात देमोतृन पन डिस्कस करना राहु la आपन वड़ोया ओफिशल वेबसाइट वर्थी तर इदे बहु शक्तात तुम्ही यह वर्थी में एक फूल वीडियो पन बनाव लेला है टाइम टेबल ते चनंतर एपिरिंग स्टुरेंट मंझे जे एक्जाम देना रहे ते चनंतर एक्जेम्टेड इस्टुरेंट मंझे ज पूर्था ता नहीं के लिए उती सगले डॉकुमेंट चीव अगेरे तर ते आता आलाव नहीं है ते नना एक्जाम देना सा ते आप आत्र ठरलीले आए ते चनंतर जा है टाइम टेबल बगुन गयो है आपन टाइम टेबल बगा हे मॉर्णिंग सेशन मदे दोन आसनर आया काही सब्जेक कोड आनी इदे टाइम दिले लाए दहाते आकरा तर आशा प्राकरे डेट आनी सेशन यहननी दिले ले आया ते चनंतर टाइम पन इदे दिले ले लाए ते चनंतर आपन बगुन गयो है विद्धर दिमित्रानों तुमसा शेडूल इंट्रक्शन का आये तु करमांग काहे मज़े एक आवेरेस तुम्चे दोन पेपर होना रहा है वन फेस ओनली तर चनंतर क्रमांग दोन बगुन गयो है इदे तर दोन तासा सा इदे तैननी टाइम सांग इतलो था बट आत जे टाइम टेबल तैननी इदे रिलेस के ले लाए तर इदे बहुँ शक्त शंबर मारकसलम सा एकजाम होन रहाय। 15 मार्क रिसर्च मेतड़ोलोजी दे पढ़अनी 15 मार्क तुम्चे सब்जेक स्पेसिफिक। तर आशा प्रकरे तुम्मामला जे आए दोन पेपर देच आए फिर्स्फेपर रिसयर्च मेतड़ोलोजी सेकेंड पेपर तुम्चा सब् प्रश्ण होता कि कमबाइनिंग पासिंग आये मंजे दोनी मिलोन पासिंग आये आतो तुम्हें पेपर वन मदे 30 मार्क पढ़ ले तुम्हें सब्जिक्ट मदे 20 पाढ़ ले तर इदे पासिंग होतोगा तर इदे आसन नहीं आसना रहे करण कि मागे जे एक्जाम धाले ले त ते सग्ड़ का ही इंडिविज्वाल पासिंग आसतो मंजे तुम्हाला पेपर वन मदे रिसर्च मेत्रोलोजी मदे 25 मार्क आनिवारी आये मंजे ते तुम्हाला पाढ़ लाग ना रहे त्या चरण तर सेकेंड पेपर त्या मदे पन 25 मार्क पाई जे तरस ते आसना रही दे तर आश्य प्रकरे यह एक्जाम होना रहे ते चरण तर हे जे स्कोर काड़ आए ते एक वर्ष वैलिड आसना रहे आनि इंटर्यूचे तुम्हे दोन राउंड होता तर एक वर्ष तुम्हें जे एडमिशन गेतलब आई जे तरस ते वैलिड आसना रहे ते ते चनंतर जे सक्सेस्फुल पेट एग्जामिनेशन मंझे जे एक्जाम कौलिफाइड जाले ले तर त्यांसा इंटर्यू अगेर होईल अनि ते चनंतर त्यांसा जाहे सेलेक्शन होईल ते चनंतर विद्धर्थ मित्रान नों आता तुम्हाला हे रहलेले द्योसत कस स्टडी कराई साहे तर त्यांसा इस ग्लोबल ऑंलाइन मराथी वरतिया में एक क्रेश कोर्स घ्योन आलवा हो तीन द्योसा सा तुमसा क्रेश कोर्स नारा हे तर त्यां मदे तुमसा जाहे पूर्न सेलेबस रिशर्च मेत्रलोजी जेके 15% मंझे 25 मार् पाड़ाई चाहे तुम्हाला आता बरेश्ची विद्ध्यारती अन्नोन आसता थे सेलेबस मदे तुम्चा नसता तुम्हाले कोठे शिकावला दातने रिसर्च मेतरलोजी जे कॉंप्प्रेड एग्जाम ची तैयरी करता तर त्यांना थोड़ा आईडिया आसतो आता नेट अожतो जिया उर्टी पास क्वेश्चzzन विचार ला आता सेट मदे थे तस्न हे थे तुम्हाला पननास विचार ला दाना रहे आदेकर डीप मद्ये रिसर्च मेतरलोजी मदउं Aside कोशिन वाथ मितर दम्हां तरन यहांमाधे आमिसाट पहीं स्चलेबस जाए 27 ते–28 मंजे परवापसुन तुम्सा क्रैश कोर्स असना रहे आनि तुम्सा पूर्णा सेलेबस या मदे कवर केला जाना रहे रिसर्च मतडलोजी सा पूर्णा टॉपिक जे सेलेबस चा अकोर्डिंग है पेपर ओन तुम्हाला कॉमन अस्तो सगले विद्यारतन साथी सगले फैकल्टी साथी तुम्हाला इंटर सेलेबस कवर केला जाना रहे अमची ग्यारंटी आहे तुम्हीं फर्स फेपर कॉलिफाइड हूनस जातल कारण की अम्मी ते उड़ा प्रिपरेशन तुम्हे घड़ून करूंगे तो त्यचनंतर जश्ची तुम्हे एक्जाम आस नारे त्या आप्रा कर स्टाइड सेमिनार ॅससस सेमिनार जा है तर टे अचारा इंग्लीश बिलेंग वल और आपे तुम्हें तो में में अत्ता जॉयन केले तरक तुम्हाला साड़े, चार और नवुसा दोन आचे लेक्चर होता तापले असा अज हो दय होता है तर आशा परकरे दोन द्यवस तुम्छे सेमिनार ला स्टार्ट होना राए तरह एचे जी फीज है साच्छे नववेन और ठेवली ले फक्ता आपन यह नम्मर वड़ती कॉंटे करा नी लगेस कोर्स ला जोइन करा कारण की तुम्चा गड़ात यह खूपस कमी दिवसा है यानि आमी कमी दिवसा तस हे कोर्स असर पेपर साथी पन आप लगड़े स्टडी मट्रेल अवेलेबल आए जार आता तुम समझे फर्स पेपर सा जाल्या सेल स्टडी तर ओर लुक करा रहे ले तुम्हाल सेकेंड पेपर साथी mcqs अनि theoretical notes पन बेटना रहे यह जी फीज है यह 999 फीज है अनि यह नंबर वरती कॉंटेक करा कोर्स ला जोइन करने साथी अनि एक ग्रेड ची उन्वर्सिटी नेक एक ग्रेड है तर तीन आक्टोबर ला तुमसा एक्जाम होना रहे तर अपलेला बगाई साई कि तुमसा जे आड़्मीट काड आए हॉल्टिकिट जाहे परिक्षा पत्र तेक कदी एन आ रहे तर तीन आक्टोबर ला तुमसा एक्जाम आस्ना रहे अनि जनरली आता आठ आठ दिवस आधी तुमचे जाहे एक एक ठोड़ा भर पहीले तुमसा जाहे है एड्मिट काड एतो होल्टिकेट एतो तरह 26 सेप्टेबर मंजे 27 सप्टेबर ला तुमसा होल्टिकेट एनेची दाठ शक्यता है तरह या मदे नहीं आला तरह 27 ते 28 एकुंतिस परेंट यून जयल तुमसा 28 तार के पसंद मंजे परेंट तुमसा जया है होल्टिकेट यून जयल तरह 27 ते 28 डेट तुमी दोरून चला तरह आश्या प्रकरे विदर्थी मित्रन नो 27 तार के ला से ले पाईजे बड़ आता बोगुई आपन काय होतो 27 ते 28 परें तुमाला किती टाइम आहे एक्जाम साथी तेचन अंतर तुमसा एक्जाम कुटे होना रहे सेंटर हो अगेरे सगल कही डेटेल त्या वर्थी देन्या ते ते तरह आश्या प्रकरे विदर्थी मित्रनों हे अपडेट होती आच्छी हॉल टिकेट का दिया ना रहे है या इतले ले आहे तरह आश्या प्रकरे तुमझी तीन अक्टोबर ले एक्जाम आहे अनि आपन एक्जाम साथी एडमेट कार्ड आल्या नंतर तुमाला काई गर्जे सास्त सेंटर वर्थी ग्योंद आयला ते सगल काई आपन नेक्स्ट वीडियो मादे बगुन गिविया अनि तुमसा सव विस्तार के ला जाहे अडमेट कार्ड आले नंतर आपन ते अप्डेट बुन हुया तरह दर्थी में तरनाव वीडियो अवल्ड आसेल तर लाइक करा अनि आपले चानल ला अवश्या साथ सब्सक्राइब करा जे विद्ध्यार थी सीरियसली दे पिएजडी कर प्रिपरेशन नहीं तरह आपन ते सब्सक्राइब करूंगे तो तरह दिलिले नंबर वड़ती कॉंटे करा अनि कोर्स ला लगेज जोईन करा करन की तुम चकड़े विल खूपस कमी आहे थैंक यू थन्यवाद वीडियो अवल्ड आसेल तर लाइक करा अनि आपले चानल ल